Hello friends, welcome to my YouTube channel Psycho for you. तो फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में मॉरल डेवलपमेंट किया था जो कि पियाजे का था, पियाजे मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी की थी। तो आज हम नेक्स्ट मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी करेंगे जिसका नाम है Carol Gilligan moral development theory. Carol Gilligan एक महिला फीमेल साइकोलॉजिस्ट थी। ये महिला साइकोलॉजिस्ट है। इन्होंने मॉरल डेवलपमेंट की थ्योरी दी थी। इन्होंने जो कोलबर्ग था उनकी थ्योरी की आलोचना की थी। कोलबर्ग की थ्योरी की आलोचना की थी। इन्होंने कहा था कि जो कोलबर्ग ने अपना सिद्धांत दिया है उसमें उन्होंने लिंग पक्षपात को बढ़ावा दिया है। लिंग पक्षपात को बढ़ावा मीन्स जो कोलबर्ग ने सिद्धांत दिया था उसमें मेनली बॉयज़ को माना था कि बॉयज़ कैसे, बॉयज़ में कैसे नैतिकता आती है, तो इसलिए इन्होंने कहा था कि इन्होंने महिलाओं की ओर ध्यान ही नहीं दिया। तो इसलिए कोलबर्ग, सॉरी, Carol Gilligan ने जो थ्योरी दी थी यह महिलाओं से संबंधित थी, तो इन्होंने महिलाओं से रिलेटेड अलग थ्योरी दी थी। इन्होंने ये कहा था कि उन्होंने लिंग पक्षपात को बढ़ावा दिया है कोलबर्ग ने, तो इसलिए इन्होंने अपना अलग से सिद्धांत दिया था Carol Gilligan ने। लिंग पक्षपात means gender bias, gender bias को बढ़ावा दिया था। हाँ जी, तो हम स्टार्ट करते हैं Carol Gilligan moral development theory. तो इन्होंने अपनी थ्योरी में, ये भी एक अवस्थात्मक सिद्धांत है, इन्होंने भी स्टेज से रिलेटेड ही थ्योरी दी थी, स्टेजेस बताई थी। तो इन्होंने वही स्टेजेस बताई थी जो कि कोलबर्ग ने स्टेज बताई थी, कन्वेंशनल, प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और post conventional. Pre conventional, conventional और पोस्ट कन्वेंशनल, इन्होंने थ्री स्टेजेस लिए थे। लेकिन कोलबर्ग ने प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और पोस्ट कन्वेंशनल में दो उसकी ये उन्होंने लेबल माने थे, लेकिन इन्होंने इसी को ही स्टेज माना है। Carol Gilligan ने इसी को स्टेज माना है, कोलबर्ग ने इसको लेवल माना था। तो प्री कन्वेंशनल की बात करते हैं। प्री कन्वेंशनल में होता क्या है बेसिकली, जो कि Carol Gilligan ने बताया था कि प्री प्री कन्वेंशनल में होता क्या है। तो इसमें Carol Gilligan ने कहा कि जो महिलाएँ होती हैं उसमें उसको न तो नैतिकता की समझ होती है, नैतिकता की समझ नहीं होती, और वे स्वयं की केयर करती हैं। महिलाएँ स्वयं की केयर करती हैं, स्वयं की ओर ध्यान देती हैं, या हम ये कह सकते हैं कि जीने की ओर, जीने की ओर ध्यान देना। तो वह जो भी व्यवहार करेगी महिलाएँ, वो सिर्फ उसके जीने की ओर होगा कि कैसे जिया जाए समाज में। तो इसलिए इसको प्री कन्वेंशनल कहा है। और Carol Gilligan की इस थ्योरी को मॉरल डेवलपमेंट या केयर पर्सपेक्टिव थ्योरी, इसको केयर पर्सपेक्टिव की थ्योरी भी बोल सकते हैं हम, क्योंकि इसमें केयर से रिलेटेड बताया था उन्होंने कि जो पहली स्टेज थी इसमें महिलाएँ स्वयं की केयर करती है। जो सेकंड है कन्वेंशनल है, इसमें क्या होता है, इसमें जो महिलाओं का जो चिंतन स्तर है वो थोड़ा सा बदल जाता है। इसमें क्या सोचती हैं महिलाएँ, इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझने लग जाती हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, इसमें महिलाएँ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझने लग जाती हैं। इसमें उनका जो व्यवहार होता है दूसरों की केयर करनी, इसमें कन्वेंशनल में जो सेकंड स्टेज है इसमें वो जो उत्तरदायित्व होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, जिम्मेवारियाँ होती हैं, उनको बेटर तरीके से समझने का भाव रखती हैं और दूसरों की केयर करने वाला भाव उसमें आ जाता है। इसमें आत्म बलिदान की भावना भी आ जाती है। आत्म बलिदान की भावना मीन्स सेल्फ सेक्रीफाइस। तो ये प्री कन्वेंशनल है। प्री कन्वेंशनल में आपने याद रखना है कि स्वयं की ओर ध्यान देना, तो यही व्यवहार उसका होता है, स्वयं की ओर ध्यान दे के जैसे वो कार्य करती हैं। कन्वेंशनल में है दूसरों की केयर करने की भावना, इसमें भावना आएगी, फीलिंग्स आएगी। कौन सी फीलिंग्स? दूसरों को केयर करने की, या इसमें हम ये कह सकते हैं कि self sacrifice of goodness, भलाई के लिए जो हम आत्म बलिदान करते हैं, महिलाएँ आत्म बलिदान करती है भलाई के लिए, किसी की भलाई के लिए, तो वो जो कार्य होते हैं वो उसकी नैतिकता में आते हैं। आगे जो थर्ड स्टेज है हमारे पास पोस्ट कन्वेंशनल। पोस्ट कन्वेंशनल में होता क्या है, पोस्ट कन्वेंशनल की बात करते हैं। इसमें गिलीगन ने ये बताया कि इसमें महिलाएँ उस स्तर पर पहुँच जाती है जिसमें वह जो दूसरों की देखभाल करने की भावना थी, करने की भावना जो हमने सेकंड स्टेज में, उस भावना को क्या कर लेती है, स्वीकार कर लेती है। तो दूसरों की देखभाल करने की भावना को स्वीकार करना, तो इसमें एक्सेप्टेंस वर्ड आएगा कि इसमें वो एक्सेप्टेंस स्वीकार कर लेती है, एक्सेप्ट कर लेती है कि जो दूसरों को केयर करने की भावना है उसको उसको अपनाना ही पड़ेगा। जैसे कि इसमें थर्ड स्टेज में वो एक वाइफ के रूप में, मदर के रूप में, वाइफ के रूप में अपने हस्बैंड की देखभाल करना, मदर के रूप में अपने बच्चों की देखभाल करना, तो इसमें भी केयर आया है। तो जो इसमें फीलिंग्स ऑफ केयर है, उस फीलिंग्स ऑफ केयर को इसमें एक्सेप्टेंस एक्सेप्टेंस में परिवर्तित कर देती है। तो ये सिंपल सा सिद्धांत था Carol Gilligan का। इसको हम थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन दोबारा कर देते हैं इसको। इसमें क्या था, इसमें क्या था कि जो हमारे पास पहली स्टेज थी प्री कन्वेंशनल, इसमें बेसिकली जो महिलाओं की या किसी गर्ल की जो थिंकिंग होती है वो होती है इंडिविजुअल सर्वाइवल, इंडिविजुअल सर्वाइवल या हम ये कह सकते हैं कि सेल्फ केयर, सेल्फ केयर। इसके बाद जब वह सेकंड स्टेज में आती है तो इसका ट्रांजिशन किसकी ओर हो जाता है, Transitions from selfishness to responsibility to other, कि जो उसका सेल्फिशनेस मीन्स स्वार्थीपन था जो वो इसमें स्वयं पर केंद्रित होता है उसका पूरा ध्यान, उसका जो परिवर्तन है, उसकी जो ट्रांजिशन है वो किसकी ओर हो जाती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी ओर हो जाती है। तो इसमें सेल्फिशनेस टू रिस्पॉन्सिबिलिटी की ओर चला जाता है और वह कौन सी स्टेज में पहुँच जाती है महिला, कन्वेंशनल में। तो कन्वेंशनल में होता क्या है, हमने पहले भी किया है वैसे, self sacrifice, self sacrifice of goodness, या हम ये कह सकते हैं कि फीलिंग्स ऑफ अदर केयर्स, कि दूसरों का ध्यान रखने की जो फीलिंग्स होती हैं, भाव होते हैं। तो इसके बाद जब वो थर्ड स्टेज में पहुंचती है तो उसमें ट्रांजिशन, जो ट्रांजिशन है, जो परिवर्तन है, वो किस में होता है? तो हम ये कह सकते हैं transitions from goodness to other, इसमें अदर नहीं आएगा, इसमें हम ये लिखेंगे कि transitions from goodness to truth, truth that she is person to. हम ये कह सकते हैं कि इसमें वह यह इस सच को स्वीकार कर लेती है कि जो अच्छाई की भावना है, उस अच्छाई की भावना से वह कहाँ पर चली जाती है कि वह यह सच स्वीकार कर लेती है कि वह भी एक पर्सन है, वह भी स्वयं को एक लक्ष्य मानने लग जाती है, एक इंसान, एक मच्योर, मच्योर पर्सन समझने लग जाती हैं लेडीज़ इसमें भी। तो जब वह एक मच्योर पर्सन स्वयं को समझने लग जाती है तो उसमें कौन सी भावना आती है, इसमें कौन सी स्वीकृति आती है, तो जो कि वो थर्ड स्टेज में आएगी पोस्ट कन्वेंशनल में। हम ये कह सकते हैं इसमें या तो principle of non violence, principle of non violence means किसी से झगड़ा करने, किसी से झगड़ा न करना, या हम ये कह सकते हैं डू नॉट हर्ट अदर और सेल्फ, कि स्वयं को और दूसरों को हर्ट नहीं करना। तो इसमें ये भावना आ जाती है कि दूसरों को हर्ट नहीं करना, दूसरों से झगड़ा नहीं करना, क्योंकि इससे वो एक जो मदर या वाइफ या सिस्टर जो भी जो गुण होते हैं उसको खो देती है, क्योंकि mother wife sister as a mother as a wife as a sister उसको ध्यान रखना पड़ता है, बच्चों का, हस्बैंड का, अपने भाई का। तो ये उसमें भावना जब वह इस भावना को स्वीकार कर लेती है तो ये थर्ड स्टेज में आएगा। तो ये इन्होंने तीन स्टेजेस बताई थी कैरोल गिलीगन ने। तो यही कैरोल गिलीगन की थ्योरी थी, कैरोल गिलीगन की care perspective theory.
तो ये केयर पर्सपेक्टिव थ्योरी थी जो कि कैरोल गिलिगन ने बताई थी। इसमें आपने मेनली याद क्या रखना है, फर्स्ट स्टेज में क्या था, सेकंड स्टेज में क्या था, थर्ड स्टेज में क्या था, और ये याद रखना है कि कैरोल गिलिगन ने कोलबर्ग के सिद्धांत की आलोचना करके फिर यह अपना सिद्धांत दिया था। तो उसने आलोचना की थी कि जो कोलबर्ग है उन्होंने जेंडर बायस को बढ़ावा दिया है, कि उन्होंने स्पेशली बॉयज़ को लेकर थ्योरी दे दी, गर्ल के बारे में, गर्ल्स के बारे में उन्होंने कुछ ही नहीं, कुछ नहीं बताया। तो ये थ्योरी थी कैरोल गिलिगन की। Thank you, thanks for watching my this video.